हेलो फ्रेंच, SD Empire Learning Hub में मैं अधिय स्वत सापसब का स्वागत करता हूँ दोस्तों मैं एक ऐसे विशे के बारे में बात करने जा रहा हूँ जो पूरी मानवता के लिए खत्रा बना हुआ है लेकिन अभी इस पर इतने विस्तार से चर्चा की नहीं जाती है जी हाँ मैं बात करने जा रहा हूँ अर्थ ओवर्शूट डे के बारे में अभी ये चर्चाओं में क्यों है दरसल हाल ही में Global Footprint Network की एक रिकोर्ट आई है जिसमें ये बताया गया है कि इस साल का अर्थ ओवर्शूट डे 29 जुलाई को मनाया गया है तो जानते हैं कि अर्थ ओवर्शूट डे होता क्या है अभी इसकी क्या वज़े होती है जिसकी वज़े से इसको मनाया जाता है और इसके क्या-क्या वो स्टेप्स है जिनको लेकर हम अर्थ ओवर्शूट डे पर रोक लगा सकते हैं देखे सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि Earth Overshoot Day कोई त्योहार नहीं है कि जिसे मनाया जाता है बड़ी खुशी का करण है बलकि ये एक मोका होता है जब पूरे विशु को आगहा किया जाता है उस खत्रे की तरफ जो परियावरन पारिस्तितिकी के रूप में हमारी तरफ बढ़ रहा है दरसल अर्थ Overshoot Day की जो अवधरना है इसका प्रतिपादन UK के एक अर्थसास्त्री थे एंड्रू सिम्स उन्होंने किया था उनका एक NGO करता था न्यू एकोनोमिक फांडेशन तो न्यू एकोनोमिक फांडेशन ने ग्लोबल फूट्प्रिंट नेटवर्क के साथ मिलकर 1986 से इस दिन की गंड़ना शुरू की थी लेकिन जो सबसे पहला Overshoot Day मनाया गया था वह 2006 में मनाया गया था तो आईए जानते हैं अर्थ Overshoot Day होता क्या है देखिए जै आप उस साल में एक लाख रुपे उससे शोपिंग कर लेते हैं तो पचास हजार रुपे आपको जो है अगले साल पे करने पड़ेंगे यानि कि आप Overshoot हो गए अपने टार्गेट से इसी तरीके से प्रत्वी अपने जो उसके नेच्रल रिसोर्स होते हैं एक साल में जितन 22 जुलाईता को अलेडी कर चुका है आपको जानकर हैरानी होगी कि 1969 में यह आकडा 13 महीने के लिए वा करता था मतलब प्रत्वी जितना पैदा करती थी पूरी दुनिया उसका 13 महीने में उभोग कर पाती थी लेकिन पिछले 20 साल में यह आकडा दो महीने पहले आ चुका है 1903 में यह डे 21 अक्टूबर को मनाया गया 2003 में 22 सितंबर को मनाया गया 2017 में 2 अगस्त को मनाया गया 2018 में 1 अगस्त को मनाया गया और इस साल तो यह और भी घटकर 29 जुलाई तक आ गया है दरसल इससे फरक क्या पड़ता है इससे फरक यह पड़ता है कि प्रत्वी ने हमारे ल टाइम प्रत्वी को रिजन डिट करने में लगता है उससे पहले यह दियाम उसका उभव कर ले तो जाहिर सी बाते प्रत्वी केपिसिटी तो खराब होगी होगी और इससे पूरा का पूरा यह भी इसकी एक वज़े है अब ऐसा हो क्यों रहा है देखें यहां पर दो चीजें हैं एक तरफ जनसंख्या जो धीरे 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 बढ़ती जा रही है एक अनुमान यह है कि भारत की अबादी दोजार पचास तक बढ़कर एक अरब 80 करोड हो जाएगी इतनी बड़ी जनसंख्या के लिए विकास भी जरूरी है अब विकास और संसादनों के बीर संतुलन किस तरीके से स्थापित किया जाए यही अर्थ ओवर्शूड़े की संकल्पना है दरसल इसको कहते हैं सस्टेनेबल विकास यानि कि सतत्विकास जब आप उतना इस्तेमाल करें जितना आपकी जरूरते हैं और उतना छोड़ दें जो आपकी भावी जनरेशन के लिए आने वाली पीड़ के लिए उपियोगी हो ऐसा नहों कि आप ही सब कुछ खत्म कर दें इतना दोहन करने लगें तो अब इसके क्या-क्या उपाय हो सकते हैं देखे इसको रोकने के बड़े सिंपल तरीके हैं सबसे पहले हमें संसाधनों के उपभोग में कमी लानी होगी और वह कमी तब होगी जब हमारी जनसंख्या कम होगी यदि हम जनसंख्या को 50% घटा भी देते हैं तो भी हम अर्थ ओवर्शूट डे में केवल 19 या 20 दिन का इजाफ़ा कर पाएंगे दूसरा खाने की बरबादी हमें कम करनी होगी तीसरा मचलियों का या मान सहारी जो भी हम भोजन इस्तेमाल क सकते हैं इसके अलावा जनसंख्या नियंतरण सबसे ज़्यादर जरूरी है क्योंकि यदि आप जनसंख्या पर रोक लगा लेते हैं तो बाकि की चीजे अपने आप ही आप साध लेते हैं तो दोस्तों यह हमारे लिए बड़ी चिंता का विश्य है कि इस साल का अर्थ ओवर प्रत्वी को बचाया जा सके क्योंकि गुलोबल फुट्प्रिंट नेटवर्क के जो संस्थापक हैं मैथिस वेकरेंजल उन्होंने चेतामनी दी है कि जिस हिसाब से हम प्रत्वी का उभग कर रहे हैं उस हिसाब से हमें एक प्रत्वी की नहीं एक दसमलव साथ पांच प्र जरूत है और यकीन मानिए यदि हम 1.75 प्रत्वी का उभग करेंगे तो इसके प्रिणाम बड़े विनाशकारी होंगे और यह आकड़ा 2030 में बढ़कर पूरा दो प्रत्वी की जरत पड़ती थी 2030 तक हमें एक साल में दो प्रत्वी की जरत पड़ेगी हम इतना उभग करें अपने अपने स्तर पर ही करें जिससे इस खुबसुरत प्रत्वी को बचाया जा सके धन्यवाद